शहादत शब्द का उपियोग उनके लिए किया जाता है जिन्होंने अपनी जान हस्ते हस्ते धर्ती की सेवा में नियोच्छावर कर दी हो आज 23 मार्च है जिसे हम शहीद दीवस के तौर पर मनाते हैं शायदी कोई होगा जो इस दिन का इत्यास और इसकी एहमियत नहीं जानता हो फिर भी हम दोबारा बताते हैं आजी के दिन साल 1931 में अंग्रेज हुकमरानों ने भारती युवा क्रांतिकारी भगत सिंग शिवराम राजगुरू और सुगदेव थापर को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया था महज 23 साल की उम्रे में ही ये नौजवान मातर भूमी पर पुर्बान हो गए जिसके चलते इन्हें शहीद आजम कहकर पुकारा जाता है इस बलिदान के बाद पूरे देश में युवा खोन आजादी पाने के लिए उबल पड़ा था इसी वजह से भारते सोटंतरता आंदोलन के इध्यास में इस दिन को बेहत एहमाना जाता है शहीद दीवस के मौके पर भगत सिंग, सुखदेव और जाजगुरू को शिर्द्धान जेली अरपित की जाती है कई संस्थाएं, सरकारी और गैर संसकारी, संगठोनों दुवारा इस मौके पर मोन सभा का आयूजित के जाता है और वीरों की आत्मा की शांती के लिए प्रात्था की जाती है कई जगाओ पर तो 33 स्मार्ज, शहीद दिवस पर निबंद, लेखन और सारजनिक भाषन का भी कारी करम आयूजित के जाता है भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव थापर ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करती हुए पब्लिक सेफटी और ट्रेल डिस्टिब्लूटर विलेज की विरोध में सेंट्रल असेंबली में बम फेके थे, जिसके बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव को फासी देने के लिए 24 मार्च 1931 की सुबा 6 बजे का समय चुना गया था लाहोर सेंट्रल जेल के बहार दो दिन पहले ही लोगों की भीड भारी संख्या में जुटने लगी यह भीड लाहोर में धारा 144 लागो करने पर भी नहीं थमी तो अंग्रेज घबरा गये भीड की भारी संख्या देखकर इन शहीदों को 12 घंटे पहले ही फासी पर लटका दिया गया और 23 मार्च 1931 की शाम 7 बजे तीनों को फासी दे दी गई इससे पहले तीनों को अपने परिवारों से आखरी बार मिलने की भी इजासत नहीं मिली अंग्रेजों ने जंता के गुस्से से बचने के लिए तीनों के शव जेल की दिवार तोड़ कर बाहर निकाले और रावी नदी के तड़ पर जाकर जला दिये इसी के साथ तीनों युवाओ का नाम हमेशा के लिए इध्यास में दर्ज हो गया